तो सभी बच्चों का रिज़ल्ट आ चुका है। class 8 के काफ़ी बच्चे बार बार कमेंट कर रहे हैं कि सर रिज़ल्ट में Re-Exam दिखा रहा है, तो Re-Exam का मतलब क्या है, इस टॉपिक पर एक सेपरेट वीडियो बना दो। इससे पहले क्लास नाइन्थ एंड इलेवेंथ के लिए compartment क्या है, fail क्या है, promoted क्या है, pass क्या है, इसका मतलब क्या होता है, उस टॉपिक पर मैंने सेपरेट वीडियो बना दिया है, चैनल पर विजिट करके देख सकते हो। ठीक है, compartment पेपर कैसा आएगा, सिलेबस क्या होगा, पैटर्न क्या होगा, कितने नंबर का होगा, हर एक टॉपिक पर सेपरेट वीडियो अपलोड है, चैनल पर देख लो। तैयारी कैसे करोगे उसकी भी। ठीक है, तो ये class 8 के लिए ध्यान से देख लो, annual result two thousand twenty three twenty four का है, class 8। ठीक है, तो यहाँ पर शो हो रहा है बच्चों रिजल्ट में Re-Exam मैथ्स साइंस। इसका मतलब जिस बच्चे का ये रिजल्ट है उसे मैथ में और साइंस में दो सब्जेक्ट में फिर से पेपर देना है। ठीक है, compartment एग्ज़ाम की डेट शीट आ चुकी है, जिस दिन वो पेपर होगा उसी दिन आपको देना होगा। तैयारी कैसे करना है चैनल पर विजिट करके समझ सकते हो सारी टॉपिक अच्छे से। ठीक है, तो इसका मतलब आपको फिर से एग्ज़ाम देना है। जिस बच्चे के रिजल्ट में Re-Exam के साथ जितने सब्जेक्ट मेंशन है उतने सब्जेक्ट का पेपर देना है। compartment डेट शीट वाली डेट शीट आपकी होगी, तो आपको compartment एग्ज़ाम पेपर देना है। जो भी सब्जेक्ट है, जिस दिन उसकी डेट है, compartment एग्ज़ाम की डेट शीट देख लो, अपलोड है, उसी दिन आपको पेपर देना है। ओके, तो I hope आपकी ये टॉपिक क्लियर हो गई होगी। फिर भी कहीं पर कोई डाउट है तो कमेंट कर सकते हो। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you for watching and take care.